शत्रंच खेल को बढ़ावा देते हुए बच्चों में बहुत धिक विकास करने को लेकर All India Chase Federation की तत्वावधान में Chase in School की शुरुवात की गई है इसका विधिवा शुभारम बालो जिले से किया गया यहां भारती Chase Association की पुर्व राश्टी पार्धियक शुभा कलेक्टर जन्मजय महवे विश्यस्तुरूप से शामिल हुए Chase in School जिहां All India Chase Federation की तत्वावधान में शत्रंच खेल के बारीकियां सिखाते हुए बच्चों में बौधिक विकास कराने को लेकर पहल की जा रही है शत्यचगर प्रदेश के शास्की स्कुलों में Chase in School की शुरुवात की गई है इसका विधिवा शुभारम बालोट जिले की शास्की शाला से किया भी गया यहां शुभारम आउसर पर भार्दी Chase Association के पूर्व रास्ट्य उपाध्यक्ष व बालोट कलेक्टर जन्मजय महोबे शामिल हुए बच्चों में भी यहां पर शत्रंज को लेकर गजब का उत्साह रजर आया यहां बच्चों को Chase खेल की महत्ता बताते हुए खेल को बढ़ावा देने का प्रयास किया गया विशेस रूपशे शामिल जिला कलेक्टर ने भी यहां काफी रुची दिखाई वह बच्चों का उत्सा वर्धन किया दो चीज है इसमें तो Chase हम बच्चों के लिए काफी एक ऐसा स्पोर्ट से जो mental stability लाता है logical बनाता है इसमें science, math से सारी चीज है बच्चों का concentration बढ़ाता है patience बढ़ाता है, discipline में रखता है और creation, main है creativity लाता है आपने देखा होगा लगबग 2 साथ से बच्चे online पढ़ाई कर रहे हैं और online बहुत सारे sports खिलते हैं तो मेरा ऐसा मानना है कि जो chess हम चालू कर रहे हैं यह online भी संभव है और offline भी कोरोना काफी संक्रमान इसका कम हो चुका है तो जैसे exams खतम होगी तो offline भी हम इसका competition चालू करेंगे initially हमको लगबग 2 मेहने start करने का था किन्तु टार्गेट हमारा यह था कि October में चालू कर दे कोईट योजेस चालू नहीं कर पाया थे और अभी यह चालू हुआ है और हमारे जिले में भी कई प्रदेश इस्टार स्टेट लेवल पे खेले हुए बच्चे हैं वो काफी उत्साहित हैं पी टी आई इसमें इंवाल है और यह कंटीनीव चलता रहेगा और अप्रेल में जब एक्जाम खतम होगी तो इसका में एक डिस्ट्रिक लेवल का वहीं एसोशेशन के पूर्व राष्ट्री उपाध्यक्ष ने भी चेस सिन स्कूल की पहल पर प्रकाश डालते हुए मीडिया से पहल को साजा किया वह राज्जी के मुख्या भुपेश बगेल वह चतिजवर उलम्पिक संग के महा सचियू गुर्चरण सिंग हुरा का अभार दिल से जताया अकिल भारती चत्रण महा संग द्वारा एक विशेश योजना बनाई गई है चेस स्कूल के नाम से इसका उद्देश सिर्फ शठ्रण के लड़ी तैयार नहीं करना है बल्कि शठ्रण से विद्धियार्थियों को क्या-क्या लाब हो सकते हैं उसका फाइदा भी मिल सके इसके साथ साथ शठ्रण के प्रतिभाय याजी सामने आती है तो उनको तलाश्णा और उनको से बच्चों की creative thinking, logical thinking, उनकी याददास, उनमें leadership की quality, उनकी reading skill, maturity, उनको योजना बनाना, प्रानी करने की आदत, concentration, observation skill, discipline, उनका IQ, बहुत से ऐसे गुण हैं. analysis करने की ability भी इससे आती है, आप दूर तक सोच सकते हो, बहुत से ऐसे गुण हैं, जो शत्रेंच खेलने से स्वबावी कुरूप से आ जाते हैं, और आप भी इससे सहमत होंगे, कि ये सारे गुण किसी भी व्यक्ति के लिए आवश्यक है, यदि ये गुण है, तो व्यक्ति क इसी भी फिल्ट में जाए, पूरी की पूरी सफलता हसिल कर सकता है, तो इनी सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, हमारी Apex Body, All India Chess Federation, उनके जो में कर्णधार हैं, स्री संजे कपूर साब हमारे प्रेसिडेंट, हमारे बहुत सक्री सचिव, जिजे हम इत्यास पूरुष क सकते हैं, स्री भरा सिंग चौहांग, और All India Chess Federation, Chess In School के चेर्मेन, स्री अजीत वर्मा साहब, इन लोगों ने एक विशेश योजना बनाई, और इस योजना को लागू करने का सबसे पहला गौड़ो भी 36 गड़ को प्राप्त हो रहा है। उन लोगों को शत्रंज के लिए कितनी उनमें जाग रुकता या लगाओ दिखी। विधाय नहीं मिल पाती वो आउसर नहीं मिल पाते जो की सहरी बच्चों को अवेलेबल है। तो हमारा फोकस था कि हम ग्रामीन अंचल और आदिवासी अंचलों में जाएं। हम बालोद गए। स्वभाग्य से बालोद के कलेक्टर सहाब श्री जन्मेजय मौवे सहाब जब हमने उनकी जिग्यासा, उनकी सोज, उनकी कारी चंता और उनकी इच्छा को देखा, तो हमें लगा कि बालोद एक आदर सिस्थान है, जहां ग्रामीन अंचल भी है, आदिवासी अंचल भी है, और यदि हम यहां से अपनी कारी योजना को प्राराम करते हैं, तो बहुत अच्छा मैसेज पूरे भारत में जाएगा। तो हमने उन से रिक्वेस्थ किया, उन्होंने भी हमें भरणपूर आफ़र दिया, और भर रजब शल में प्रोशान दिया, और छे सीज इस्कूल के लिए उन्होंने हमें छे इस्कूल दी, जो पांच इस्कूल, पांच अलग-अलग ब्लाक में है, ग्रामी डैंचलो में है और एक बालोग से स्वामी आत्मा दन्द इंग्लिश मीडियम स्कूल उदों ने हमें दी कि आप यहां से अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं। श्री भरा सिंग जी चौहान जब राइपूर प्रवास में आया थे हमारे वार्शिक अधिवेशन के दोरान तो मान्दी प्रदेश के यश्रश्वी मुख्यमंत्री श्री भुपेज भगेंद जी से हमारी हमारे संरक्षक श्री गुरुचेंड सिंग जी होरा के नेत्रितों म हमारे अधियक स्री राग्मेंद सिंगानिया जी और दूसरे पदाजिकारी जो हैं उन्हों जो मान्दी मुख्यमंत्री जी से भेंट की उनको चेसिन स्कूल के बारे में बताया तो चेसिन स्कूल के बारे में जानकर मुख्यमंत्री जी का जो रिस्वांस था वो बहुत ही उत्साहवरतक था, उन्होंने भी इसके लिए अपनी पूरी रजामंदी दी और हर तरह साशन के सायोग का हासवसन दिया, और उसी क्रम में हम होरजी के साथ इस प्रोग्राम को अपने विश्थार से चर्चा की और आगे बढ़े, निश्चित रूप से जो रिस्वांस हमने बालोत में देखा, बच्चे इतने उत्साहित थे, शीखना चाहते हैं सत्रे, जो लोग थोड़ा बहुत सत्रे जानते भी थे, वो भी और आगे पढ़ना चाह रहे थे, तो एक बहुत जबर्दक उत्सा हमको वहां दिखा, और ये जो है, ये लगभग ये इस्थिती पूर प्रदेश में सभी स्कूलों में हमें मिलेगी, वहीं यहां पर शुभारम बॉसर पर शामिल स्कूली विद्यार्थियों ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी, अब बहुत अच्छा लग रहे किया, ये कारिक्रम हुआ है, और इसके बहुत सारे अड़्वांटेजिस हैं, हमार तक स्कूल लेवल तक गई हूं, और डिस्टिक लेवल तक, ये बहुत यूसफुल रहता है, क्योंकि इसे हम लाइफ डिसिजन्स ले सकते हैं, पेशन्स रहती है, इसमें, डिसिप्लीन रहती है, वेरी यूसफुल, अपना नाम बताएंगा, मेरा नाम चंचले आताँगा, सर, बहुत प्राउड फील हो रहा है, और हमारे जो मेट्स हैं, वो भी चेस्क में आगे बढ़ेंगे, और सर, जैसे कि मैं सर, शुरू से चेस्क में था, मेरे नेबर से सीखा, फिर धिर धिर आगे बढ़ा, तो मेरे को बहुत बहुत इंप्रूब्मेंट दीखी, और बाकी जीवन में हमारी गती क्या होगी, जीवन के अगले शन में हमें क्या नेणाय लेना है, जो जीवन में लाबदायक हो, इस तरह के कई बौधिक विकास शत्रन से होते हैं, जो की स्कूली विद्यार्थियों को नई उर्जा, नई रहा प्रदान करते हैं, निश्ची थी All India Chess Federation की पहल, चेस्ती निश्कूल विद्यार्थियों के जीवन में सफल्व एकागर होने में कारगार साबित होगी, ऐसी उम्मीदें जताई जा सकती हैं, ग्रेंड एसी निउस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट